नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सबसे popular T V show Tarak Mehta ka Ooltah Chasma में दया भाभी। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि दया भाभी कुछ सालों से इस शो में नजर नहीं आ रही है। फैंस ये सोच रहे हैं कि आखिर दया भाभी की वापसी इस शो में क्यों नहीं हो पा रही है। दोस्तों दया भाभी का किरदार इस शो में काफी अनोखा है और इस शो में दया भाभी के किरदार को फैंस काफी पसंद भी करते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि दया भाभी की इस शो में वापसी ना करने का क्या कारण है। दया भाभी एक मैरिड लाइफ जिंदगी जी रही है। उन्होंने एक बेबी को जन्म दिया है जिसकी देखरेख में वह और उनके हस्बैंड चाहते हैं कि वो अपना ज़्यादातर टाइम अपने बच्ची के साथ ही स्पेंड करें। तो दोस्तों जाहिर सी बात है कि दया भाभी अगर इस शो में वापसी करेंगी तो उन्हें दिन के लगभग शूटिंग के लिए दस से बारह घंटे तक काम करनी होगी। ऐसे में दोस्तों ये अपने बच्ची का ध्यान कैसे रख पाएंगी। और आपको बता दें कि इस शो में दया भाभी और जेठालाल का किरदार सबसे ज्यादा फेमस है और सबसे ज्यादा सेट पर इन्हीं को शूटिंग करनी होती है। इसीलिए दोस्तों दया भाभी ने फिलहाल के लिए शो को क्विट किया हुआ है। तारक मेहता के मेकर्स भी ये कोशिश कर रहे हैं कि दया भाभी को जल्द ही शो में वापसी कराई जाए। तो दोस्तों अब हमें ये देखना है कि दया भाभी इस शो में कब वापसी करेगी। वैसे तो अभी कोई ऐसी न्यूज़ नहीं आई है। अगर जैसी ही इस तरह की न्यूज़ आती है मैं आपको वीडियो के जरिए अपडेट देता रहूंगा, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले।